देखो इस वीडियो के अंदर में Hyundai Xter के बार में डीटेल में बात करने वाला हूँ, हलागे इसको रिसेनली इंजिन माकेट में लाँच किया गया था और यह मेरा इसकार के उपर फ़र्स्ट वीडियो है, खेर इस वीडियो के अंदर मैं Hyundai Xter के उन पाच positive points के बार मैं detail में बात करूँगा जिनको आप consider करकर इस अकार को definitely खरीच सकते हैं लेकिन साथे में इस वीडियो के अंदर मैं Hyundai Xter के negative points के बार में भी बात करने वाला हूँ जिनको आप consider करकर इस अकार को ignore कर सकते हैं तो जिले यह find out कर लेते हैं, वो कौन से positive points है, जो कि इस अकार को खास बनाते हैं, और वो कौन से 5 negative points है, जो कि इस अकार को worst बनाते हैं, लेकिन वीडियो मैं के बाइट न से पहले हैं, आपर एक छोड़ी से request करना चाहूंगा, आगे जाकर अगर आपको ये वीडियो अच्छ जिनको इस अकार का लूग काफ़ ज़दा अच्छा लग सकता है, और कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं, जिनको इस अकार का लूग बिल्कुल भी पसंद नहीं आ सकता, person to person ये चीज़र depend करती है, लेकिन अगर मैं अपनी opinion शेर करू, तो मुझे personal इस अकार का लूग अच्छ आफ़र किया है, फ्रंट के बंपर आपको attractive देखने को मिल जाएंगे, और इसके अंदर जो alloy wheels को option दिया है, उसका design आपको अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा, रियर में भी आपको H-shape के साथ टेल लायम का setup देखने को मिल जाएगा, और ये कार रियर से भी दिखने म काफी जदा attractive लगती है, हुंडाई extra का मुकाबला इंडिया में Tata 5 के साथ होता है, इसके अलगा Citroen की C3 के साथ ये compete कर लेती है, और recently launch मारती Suzuki France के साथ भी ये normally compete कर लेती है, क्योंकि pricing के इसाब से आपको मतलब comparison देखने को मिल जाएगा, वैसे segment थोड़ा सा अलग है, लेक इसकार का engine और इसकार के अंदर जो AMD transmission offer किया है, वो दोनों ही चीज़ है, इसकार को unique बना देते है, हाला कि इसका जो AMD transmission है, वो आपको definitely अच्छा खासा experience देने वाला है, gear shifting के दौरान इसके लावहियां पर, आपको कोई भी jerk फील नहीं होगा, कोई भी आपको lag फील नहीं हो जिसके देद आपको 83 PS की power output मिल जाएगी, अब यहाँ पर आपको 4 cylinder engine का option देखने को मिल जाएगा, तो definitely यहाँ पर आपको driving की मज़े आने वाले हैं, लेकिन Tata punch के अंदर सिर्फ 3 cylinder का option दिया गया है, जिसके देद आपको Tata punch के अंदर थोड़े से vibrations फील होगे, कुछ लोग या फिर आपको Hyundai की extra लेनी है, तो इन दोनों ही कारों को खरीदने से पहले, दोनों ही कारों का test drive आप ज़रू लेना, तकि आपको exact idea आजाएगा कि यहाँ पर किस कार के अंदर ज़्यादा power है, कौईसी कार lag करती है, gear shifting में, वहाँ पर आपके सभी doubt clear होने वाले है, no doubt Hyundai का AMD transmission काफ की जदा अच्छा होता है, वहाँ पर आपको बिल्कुल भी lag feel नहीं होगा, तो वहाँ पर Hyundai की extra आगी निकल जाती है, लेकिन जो third positive point है, जो कि Hyundai extra को next level पर लेगे जाता है, वो है इसके अंदर CNG kit, हाला कि extra के अंदर आपको CNG kit को option देखने को मिल जाएगा, जिसके इसे clear नहीं है, कि Tata Company पंच का CNG model कब इंडिया में launch करने वाली है, तो फिलहल के लिए आपके पास सिर्फ एक्स्टर ये ऐसे एकलोथी choice है, अगर आपको ज़दा mileage चाहिए, आपका run ज्यादा है, आप काफे ज़दा गाड़ी चलाते हो on daily basis, तो उस case में आप एक्स्टर के CNG model को definitely consider कर सकते हैं, इसके CNG model को करीदने के लिए आपको लगबग 8 लाग रुपे के आसपास पैसे देने पड़ेंगे और उस से price range में आपके पास और बहुजदा options मिल जाते हैं, जो fourth number का positive point है, जो कि Hyundai X-Tor को और भी जदा unique बना देता है, वो है safety features, इस car के अंदर आपको 6 airbags का option देखने को मिल जाएगा, और Hyundai Company ने ये चीज़ as a standard provide करी है, यानि अगर आप base model के साथ भी जाते हैं, तो वहाँ पर आपको 6 airbags का option देखने को मिल जाएगा, तो ये एक positive point है इस car का, इसके अलवा इस car के अंदर आपको 3 point seat belt का option देखने को मिल जाएगा, और ये stability control का feature आपको देखने को मिल जाएगा, vehicle stability management ये feature offer किया है, hill hold assist ये feature आपको देखने को मिल जाएगा, rear parking sensors और rear parking camera भी दिया हुआ है, और इसके camera के अंदर आपको dynamic guide lens का option भी देखने को मिल जाएगा, तो ये एक positive point आपको इस car का देखने को मिल जाएगा, और Tata punch के अंदर आप pressure monitoring system ये feature देखने को मिल जाएगा, इसके अलाबा source feature और बाकी features आपको Hyundai extra के अंदर as a safety के तोर पर मिलने वाले है, जो आखरी positive point है, जो कि इस car को Tata punch के मुकाबले और competitor कारों के मुकाबले काफी जदा आगे लेके जाता है, वो है interior की features, no doubt इसका interior आपको थोड़ा सा अलग level का देखने को मिल जाएगा, लेकिन Hyundai company ने इस car के अंदर बहुत सारे first in segment features offer करे है, यहीं वो features इस car के अंदर आपको देखने को मिल जाएगे, जो कि आज के date में आपको Tata punch के अंदर देखने को नहीं मिलेंगे, जैसे कि इस car के अंदर आपको electric sunroof का option देखने को मिल जाएगा, Tata punch से यह चीज़ missing है, इसके अलावा इस car के अंदर dash cam offer किया है, और dash cam के तोर पा आपको dual camera का setup देखने को मिल जाएगा, safety के तोर पर यह feature काफ़ जदा important role play out कता है, जब इकाडी का accident होता है, फिर कुछ चिज़े होती है, छोटी मोटी लड़ाईया होती है, उस case में dash cam काफ Shifters का option देखने को मिल जाएगा, automatic variant के अंदर और यह चीज़ Tata punch से missing है, इसके अलावा इस car के अंदर आपको चेकर से features देखने को मिल जाएगे, जैसे कि wireless charger हो गया, rear में AC vents हो गया, इसके अलावा voice command हो गया, car connected technology हो गया, यह additional features आपको extra के अंदर देखने को मिल जाएगे, ल features को add किया है, थाकि Hyundai भी जादा से जादा लोगों को attract कर सके, तो यह positive points आपको देखने को मिल जाएगे, Hyundai extra के, अब उन negative points के बार में बात कलेते हैं, जो कि इस car को थोड़ा सा मतलब worst बना देते है, सबसे पहला point आता है, वो है इसके अंदर turbo petrol engine, फिलहाल के लिए इस car के अं आपको देखने को मिल जाएगा, उसे के साथ अगर मैं second negative point के बात करूँ, तो जब आप इस के त्रो के उपर बैठोगे, यानि तीन लोग जब इस car के त्रो के उपर बैठते हैं, तो यह car पीछे से काफिस जदा नीचे चली जाती है, तो उस case में इस के रियर के जो bumper से, व अब तीन लोग इसके रियर सीट के उपर बैठते हैं, तो यह car काफी जदा नीचे चली जाती है, तो यह एक सबसे बड़ा disadvantage आपको Hyundai extra का देखने को मिल जाएगा, इन practical चीज़े अलग भी जा सकती है, जो तीसरा negative point है इस car का, वो है इसका interior का design और color theme, इसके अंदर आपको स पसरे इसे लोग होते हैं, जिनको white color या फिर beige color पसंद आता है, मतलब कुछ लोगों को black color पसंद नहीं आता, तो ऐसे भी लोग होते हैं, तो उस case में यह negative point आपको देखने को मिल जाएगा, और इसके dashboard की उपर आपको अलग अलग pattern देखने को मिल जाएगे, जो fourth number का negative point है इ इसके बार में reuse पड़ है, quality और बेज़दा better हो सकती है, लेकिन अगर आप इसके base model को खरीद रहे है, या फिर second base model को खरीद रहे है, तो उस case में आप aftermarket music system के साथ जा सकते है, जहाँ पर आपको music quality अच्छे खासे देखने को मिल जाएगी, और जो last negative point है, fifth number का negative point है, वो है इ star ratings मिले हैं, और extra का अभी तक crash test नहीं हुआ है, जल्दी से जल्दी हो जाएगा, और हमें पता नहीं कि इसके build quality कैसी है, लेकिन build quality के मामले में मेरी हिसा आप से ये Tata punch को बिल्कुल भी मात नहीं देगी, इसके बार में आपको क्या लगता है, comment section में जरूर बता देना, तो ये 5 negative points थे, जो कि मुझे personally लगते हैं, और positive points में आपको बता दी है, अगर मेरे से कुछ चीज़े चूटी है, तो वो चीज़े आप मुझे comment section में बता सकते हैं, या फिर अगर आपको किसी और topic के ओपर video चाहिए, तो वो चीज़े भी आप ज़रूर बता सकते हैं, वीडिय पिल के बिल नोटिफिकेशन का ज़रूर के लेना